अब हम कुछ एग्जाम्पल्स के जरिए इस कॉन्सेप्ट के बारे में आपकी अंडरस्टैंडिंग को मजीद बेहतर बनाने के लिए मोल्स की तादाद को कैलकुलेट करेंगे। तो क्या आप पहला न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए तैयार हैं? आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन के मुताबिक 0.1 ग्राम सोडियम और 0.1 किलोग्राम सिलिकॉन में ग्राम एटम को कैलकुलेट करना जो कि मोल्स में है। तो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें कौन सा डेटा प्रोवाइड किया गया है? हमें एक एलिमेंट का मास दिया गया है जो कि 0.1 ग्राम ऑफ सोडियम और 0.1 किलोग्राम ऑफ सिलिकॉन है, राइट? ये दो पार्ट्स हैं। पहले हम सोडियम के ग्राम एटम्स की तादाद को मालूम करेंगे। सोडियम का मास 0.1 ग्राम के बराबर है और सोडियम का मोलर मास 23 ग्राम पर मोल है। अब तक हम नंबर ऑफ ग्राम एटम्स का फॉर्मूला जानते हैं, यानी कि number of gram atoms equal to the mass of an element in gram divided by molar mass. अब इस फॉर्मूला में हम सोडियम के लिए वैल्यू ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 0.1 डिवाइडेड बाय 23। जब हम इसे कैलकुलेट करते हैं तो हमें क्या मिलता है? बिल्कुल सही, हमें मिलेगा सोडियम के 0.0043 मोल्स। ये सोडियम के 0.1 ग्राम्स में मौजूद नंबर ऑफ मोल्स हैं। आइए अब एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ये आंसर लिखते हैं। ये बन जाता है 4.3 multiplied by 10 to the power minus three moles. अब दूसरे पार्ट को देखते हैं जिसमें हमें सिलिकॉन का मास दिया गया है जो कि 0.1 किलोग्राम है। अब यहां तवज्जो देना और इस किस्म की ट्रिकी प्रॉब्लम्स को गौर से देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि फॉर्मूला में हम हमेशा मास को ग्राम में लिखते हैं। यहां हमें इस मास को ग्राम में तब्दील करना है। आपने मैथ्स में जरूर पढ़ा होगा कि एक किलोग्राम बराबर होता है 1000 ग्राम्स के। तो हम 0.1 किलोग्राम को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे जो हमें देगा 100 ग्राम्स, है ना? तो ये 100 ग्राम सिलिकॉन का मास बनाता है। अब मोलर, अब सिलिकॉन का मोलर मास 28.086 ग्राम पर मोल है। सेम फॉर्मूला इस्तेमाल करते हुए जो कि mass of an element in gram divided by molar mass है, हमें मिलेगा 100 डिवाइडेड बाय 28.086। ये सॉल्व करने के बाद हमें आंसर मिलेगा 3.56 मोल्स।